हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल spokenenglishmaster में। आज हम पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 8, जिसका नाम है a day in the life of an Indian fighter pilot. Means हिंदुस्तानी फाइटर पायलट के ज़िंदगी का एक दिन, यह कैसा होता है इसके बारे में हम जानेंगे इस चैप्टर के अंदर। इस चैप्टर के अंदर हम चैप्टर की ग्लोसरी मीन्स सारे वर्ड्स समझेंगे और पूरे चैप्टर को हिंदी में अच्छी तरह से जानेंगे। सो स्टूडेंट, स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को SCRIBE नहीं किया तुरंत SCRIBE कर लें और bell icon को जरूर प्रेस करिएगा ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल जाए। So students, let's get the ball rolling. So students, we should start first of all our vocabulary. Barrack. Barrack means a building for soldiers to live in. A building, एक बिल्डिंग फॉर सोल्जर्स, सैनिकों के लिए, टू लिव इन, रहने के लिए, मीन्स एक बिल्डिंग जिसमें सोल्जर्स रहते हैं, उसका मतलब हुआ कि सेना निवास, जहाँ पे सेना रहती है। Protectors. Protectors means instrument used to form a semi circle. Instrument used to, एक इंस्ट्रूमेंट जिसका इस्तेमाल होता है फॉर्म अ सेमी सर्कल, अर्धगोला बनाने के लिए या अर्धवर्तुल बनाने के लिए जिसका इस्तेमाल होता है, उसको हम हिंदी में कहते हैं कोण मापक या फिर कुछ लोग चांदा भी कहते हैं। Vanish. Vanish means disappear, means गायब हो जाना, अदृश्य हो जाना, खत्म हो जाना भी कह सकते हैं। Recognises, to be able to identify, means पहचाना जा सके ऐसा या पहचानने योग्य। कंपास। कंपास मीन्स होका यंत्र। डिवाइस टू फाइंड डायरेक्शन, दिशा का पता लगाने के लिए एक साधन होता है, उसको हम कहते हैं कंपास। हिंदी में हम कहेंगे कुतुबनुमा यंत्र। Releases. Releases means sets free, मतलब कि मुक्त करना, आजाद करना। गोज मीन्स जाता है, जाती है। Identification, process of identifying. Identification means पहचानने की प्रोसेस को कहते हैं आइडेंटिफिकेशन, यानी कि पहचान। Procedures. Procedures means order of way of doing things, चीज़ों को करने का तरीके के ऑर्डर को कहते हैं प्रोसीजर्स, यानी हम हिंदी में कहेंगे प्रक्रिया। Hostile. Hostile means showing strong dislike और इनमिटी। शोइंग मतलब दिखाना, स्ट्रॉन्ग मतलब काफ़ी ज़्यादा या फिर तेज, डिसलाइक मतलब नापसंदगी, नापसंदगी दिखाना, यानी हमें कुछ चीज़ नापसंद हो तो उसको, और इनमिटी या फिर शत्रुता, तो इसका मतलब हुआ कि शत्रुता यानी कि दुश्मनी से है। Ailerons, hinged part of a wing of an aircraft. Aircraft का जो पंख होता है उसमें एक हिंज पार्ट होता है, जो पार्ट हिंज किया हुआ होता है, जिसको पतवार भी कहते हैं हिंदी में, उस पार्ट को हम कहते हैं ailerons.
Accurate, free from error, ऐसा जो गलतियों से मुक्त हो, गलतियों से आज़ाद हो, जिसके अंदर एरर ना हो, उसको कहते हैं एक्यूरेट, मतलब कि सटीक, एकदम खरा। Assigned, assigned means gave someone something to do. Gave मतलब दिया, समवन मीन्स किसी को, समथिंग मतलब कुछ, किसी को कुछ दिया टू डू करने के लिए। जब किसी को कुछ देते हैं, कुछ करने के लिए कुछ काम देते हैं, तो उसको कहते हैं असाइन। उसका सेकेंड फॉर्म यहाँ पे असाइंड है। Hydraulics of water moving through pipes, pipe में से गुजरते हुए पानी का, मतलब कि पाइप से गुजरते हुए पानी के संबंध में ये जो एक स्टडी होती है उसको कहते हैं hydraulic. Squadron, squadron means a unit of an air force, air force की एक टुकड़ी को कहते हैं squadron. Pneumatic means operated by air under pressure, मतलब कि जिसका इस्तेमाल या जिसका संचालन एयर के जरिए होता है, और वो जो एयर मतलब कि जो हवा होती है वो प्रेशराइज होती है, प्रेशर के अंदर होती है। अपॉर्चुनिटी, अ चांस, एक मौका, अवसर। Visibility, distance you can see, मतलब कि वो डिस्टेंस, मतलब कि वह दूरी जहाँ तक हम देख सकते हैं सही से, उसे कहते हैं visibility. Combat, combat means fighting between armed forces, सेना की जो लड़ाई होती है उसे हम कहेंगे combat. Take off, take off means start to fly, start means शुरू करना, टू फ्लाई मीन्स उड़ना, उड़ना शुरू करने को कहते हैं टेक ऑफ। जब एरोप्लेन जमीन पे दौड़ता है धीरे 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 धीरे, उसके बाद में फिर अचानक से ऊपर की तरफ वो उड़ान भरता है, तो उसे कहते हैं टेक ऑफ, यानी कि उड़ान उसने भरी, जमीन से ऊपर की तरफ गया। To taxi, taxi means to move slowly along the ground before taking off और आफ्टर लैंडिंग। जब एरोप्लेन उड़ने वाला होता है या फिर लैंडिंग कर रहा होता है, तो जब उड़ने वाला होता है उससे पहले वो ज़मीन के ऊपर दौड़ता है, तो उस दौड़ने को कहते हैं टैक्सी करना। या फिर जब एरोप्लेन लैंडिंग करता है, यानी कि आसमान से उड़ते हुए ज़मीन पर आता है, तो ज़मीन पे आने के बाद वो कुछ डिस्टेंस तक चलता है, दौड़ता है, तो उसको कहते हैं टैक्सी, मतलब कि टैक्सी करना। Desk job, desk job means a piece of furniture like table with drawers where you sit to read, write और वर्क। डेस्क जॉब का मतलब है कि फर्नीचर का ऐसा टुकड़ा जैसे कि टेबल होता है, उसके अंदर ड्रॉवर्स होते हैं जहाँ पे हम बैठते हैं और बैठ करके पढ़ाई करते हैं, लिखते हैं या कुछ काम करते हैं, तो इस तरह को बोलते हैं या इस तरह के काम को बोलते हैं डेस्क जॉब, मतलब कि ऐसा जॉब जो डेस्क के बैठ करके किया जाता हो।
Chalk out, chalk out means make a sketch of. Chalk की मदद से या किसी मार्कर की मदद से स्केच तैयार करने को बोलते हैं chalk out. Proficiency, ability to do something well because of training and practice. Ability मतलब योग्यता, टू डू करना, समथिंग मतलब कुछ, कुछ करने की क्षमता को कहते हैं प्रोफिशिएंसी। और वो भी कैस-, किस तरह से, अच्छी तरह से। अगर कोई काम अच्छी तरह से की-, किया जाता है तो उसकी क्षमता को कहते हैं प्रोफिशिएंसी। उसका रीज़न क्या है? Because of training and practice. क्योंकि ट्रेनिंग और प्रैक्टिस आपने ली है तो उसकी वजह से आप काम को अच्छी तरह से कर सकते हैं, तो उसको कहते हैं प्रोफिशिएंसी। मतलब कि काम अच्छा करने की जो योग्यता होती है उसे कहते हैं proficiency. Haze, haze means fog, यानी कि कोहरा, Gujarati में कहते हैं धुम्मस। मीटरोलॉजी मीन्स हवामान शास्त्र, यानी कि मौसम से संबंधित। मीटरोलॉजिकल ऑफिसर मतलब कि मौसम से संबंधित जो अधिकारी होता है, मतलब कि ऐसा अधिकारी जो मौसम के बारे में रिपोर्ट करता है कि मौसम कैसा रहेगा, ठंडा रहेगा, गर्म रहेगा, या सूरज निकला हुआ रहेगा, या बारिश होने वाली है, तो इसको कहते हैं meteorological officer. Students, moving to our main chapter, MiG-21 means MiG-21. MiG-21 एक लड़ाकू विमान है जिसका इस्तेमाल हमारे हिंदुस्तान की जो एयरफोर्स है वो करती है, और इसका इस्तेमाल अक्सर किया जाता है दुश्मन देश को, दुश्मन देश के लोग जो हवा से फायरिंग करते हैं, हवा से हमला करते हैं, मतलब कि हवाई हमले करते हैं, उनसे बचने के लिए और उनको मुंह तोड़ जवाब देने के लिए, उनको मार डालने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। हम बढ़ते हैं अपने चैप्टर की ओर। It's five o'clock on a cold February morning. It's five o'clock, सुबह के पाँच बजे हुए थे। On a cold February morning, ठंडी सुबह थी, फरवरी का महीना था। Wing commander K S Suresh steps into a staff car that will take to him an airbase of India's western sector. Wing commander K S Suresh, जहाँ पे जो विंग कमांडर हैं उनका नाम है K S Suresh. Steps into, वो जाते हैं, किसमें जाते हैं? अ कार, और वो कार कैसी है? स्टाफ कार, मतलब कि एक स्टाफ कार में वो बैठते हैं, वो जाते हैं। कहने का मतलब ये है कि उनको लेने के लिए एक स्टाफ की कार आती है और स्टाफ कार के अंदर वो अंदर जाते हैं। दैट जो कि will take him, जो कि उनको लेके जाएगी, टू एन एयरबेस, एक हवाई अड्डे पे लेके जाएगी। वो हवाई अड्डा किसका है? Of Indians western sector, India के वेस्टर्न सेक्टर का वो एक हवाई अड्डा है। The black car passes through barrack type houses and stops at an Air Force security guard. The black car passes through, Kali colour की जो ये कार है वह गुजरती है, किसमें से गुजरती है? बैरक टाइप हाउसेज, यानी कि जहाँ पे सेना रहती है उस तरह के घरों से वह गुजरती है। एंड स्टॉप्स एट, और फिर रुकती है, कहाँ पे रुकती है? At an air force security gate, air force का जो सिक्योरिटी गेट होता है उस पर जा करके रुकती है।
A uniformed guard recognizes Suresh and salutes him smartly. A uniformed guard, वहाँ पे गार्ड होता है यानी कि चौकीदार होता है जो कि यूनिफॉर्म पहना हुआ होता है। वह रिकॉग्नाइजेस सुरेश, वो पहचान जाता है किसको, सुरेश को पहचान जाता है। एंड सैल्यूट्स हिम, और उसको सलाम करता है, सैल्यूट करता है हाथ उठा करके स्मार्टली। और किस तरह से करता है सैल्यूट, बड़े स्मार्ट तरीके से करता है। Behind the gate stand MiG of IAF squadrons, each under a different commander. K S Suresh called as Cookie commands 321 squadron. Behind the gate stand MiG, gate के पीछे स्टैंड MiG means MiG. ये जो मिग फाइटर प्लेन है यह रखे हुए हैं या खड़े हैं, किसके पीछे खड़े हैं, जो ये सिक्योरिटी गेट है उस सिक्योरिटी गेट के पीछे ये जो MiG प्लेन है वो वहाँ खड़े करके रखे हैं। और ये किसके लिए है, of IAF squadron, Indian air force का जो स्क्वाड्रन है उसके लिए ये रखे गए हैं। म-, मतलब कहने का ये है कि वो जो फाइटर प्लेन है वो IAF के जो स्क्वाड्रन है वो इनको चलाते हैं। Each under a different commander, अब वो जो IAF के द्वारा वहाँ जो रखे हुए MiG प्लेन है उसमें से हर एक MiG प्लेन वह एक अलग-अलग डिफरेंट कमांडर के अंडर में काम की करता है, मतलब कि उसको अलग-अलग लोग चलाते हैं। अब यहाँ पे जो कमांडर है वो अलग हैं, उनका नाम है के एस सुरेश। अब के एस सुरेश को लोग प्यार से क्या कहते हैं, कॉल्ड एज कुकी, कुकी से नाम से पुकारते हैं, यानी कि इनका पेट नेम क्या है, कुकी है। कमांड्स 321 स्क्वाड्रन, और ये 321 नंबर का जो स्क्वाड्रन है उसको कमांड करते हैं, मतलब कि 321 नंबर का जो स्क्वाड्रन है वो इनके अंडर में है, उनके ये विंग कमांडर हैं। At 5:20 A M Cookie is in a flight planning room. पाँच बज के बीस मिनट पे कुकी एक फ्लाइट प्लानिंग रूम के अंदर होते हैं। There are maps and identification charts on the wall. On the wall दीवार पर, दीवार पर नक्शे और आइडेंटिफिकेशन चार्ट हैं, मीन्स दीवार पर नक्शे हैं और कुछ चार्ट ऐसे हैं जिनके जरिए पता लगाया जा सकता है या पता लगाया जाता है कि लोकेशन क्या है, कहाँ पे क्या चीज़ है, तो उसको कहते हैं आइडेंटिफिकेशन चार्ट, यानी कि पहचान करने वाले चार्ट या नक्शे। Today's order for Cookie is an air strike at Batala Punjab at 7 A M. Today's order, आज का ऑर्डर फॉर कुकी, कुकी के लिए इज है, आज का ऑर्डर कुकी के लिए है, क्या है, an air strike at Batala Punjab. Punjab के अंदर एक बटाला इलाका है, वहां पे हवाई हमला करना है। एट सेवन ए एम, सुबह सात बज करके।
He will lead a two plane formation, वह दो प्लेन का नेतृत्व करेगा, मतलब कि उसके साथ में दो फाइटर दो फाइटर प्लेन जाएँगे अगेंस्ट इनेमी, दुश्मन के खिलाफ, दुश्मन के खिलाफ लड़ने के लिए दो फाइटर प्लेन जाएँगे। और दुश्मन का नाम क्या है? Seventeenth arm brigade of hostile country, जो कि दुश्मन कंट्री के आर्म ब्रिगेड हैं। This mission is assigned by command headquarters, headquarter के कमांड के जरिए इनको यह मिशन सौंपा गया है। War time conditions are practised as actually as possible. War time condition, युद्ध का जो समय है, मतलब कि युद्ध के समय कंडीशंस जो हालात होंगे उसको इस तरह से प्रैक्टिस किया जाएगा कि जितना हो सके उतना एक्चुअल तरीके से प्रैक्टिस किया जाएगा। मतलब कि युद्ध के अंदर क्या हालात होंगे उसको एकदम वास्तविक तरीके से जितना हो सकता है उससे भी ज़्यादा यहाँ पे प्रैक्टिस किया जाएगा। ऑन दिस डे, इस दिन, Cookie is too busy to worry about the risk. On this day, इस दिन, Cookie is too busy, Cookie इतना ज़्यादा बिजी हैं to worry about the risk कि उनको खतरे के बारे में चिंता करने का टाइम ही नहीं है, कि वो खतरे के बारे में चिंता करते नहीं हैं या फिर चिंता नहीं कर सकते हैं। He calls the meteorological officer to get the weather report. He calls, वह कॉल करते हैं यानी कि वो फोन करते हैं द मीटियोरोलॉजिकल ऑफिसर, मतलब कि मौसम संबंधित ऑफिसर को जो मौसम की जानकारी देता है उसको फ़ोन करते हैं to get the weather report, मौसम की रिपोर्ट हासिल करने के लिए। रिपोर्ट क्या मिलती है? Thick clouds at 550 metres, 550 metre पे घने बादल हैं। विजिबिलिटी 5 किलोमीटर्स, 5 किलोमीटर तक, मतलब कि 5 किलोमीटर की डिस्टेंस तक अच्छी तरह से देखा जा सकता है, इतनी विजिबिलिटी है। A haze at 400 metres, 400 metre पे हैज है यानी कि कोहरा है, धुम्मस है। West wind at 50 kilometres per hour, और पश्चिमी हवा चल रही है 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। अ स्लाइट एयर डिस्टर्बेंस, और थोड़ा सा हवा का झोंका भी लगने वाला है, मतलब कि थोड़ा एयर का डिस्टर्बेंस भी है, एयर उनको डिस्टर्ब भी करेगी जब प्लेन चलेगा। Now marker pens, rulers, protractors and compasses are waiting for him on a long wooden table. Now अब मार्कर पेन, मार्कर पेन का मतलब जिससे हम मार्क करते हैं, हाईलाइट करते हैं, रूलर्स यानी कि हमारी फुल पट्टी, माप पट्टी, प्रोटेक्टर्स यानी कि हमारे चांदा या कोण मापक, एंड कंपासेस और हमारा कुतुबनुमा यंत्र, आर वेटिंग फॉर हिम, उनका इंतजार कर रहे हैं, on a long wooden table, एक लकड़ी के बड़े टेबल पर उनका इंतजार कर रहे हैं। मतलब कि अब इनका काम आने वाला है, इसका इस्तेमाल होगा कुकी के जरिए। Cookie takes out a map from the shelf and chalks out the path and speed of the plane.
Cookie takes out a map, Cookie निकालते हैं अ मैप एक नक्शा, कुकी एक नक्शा निकालते हैं। कहाँ से निकालते हैं? फ्रॉम द सेल्फ, अलमारी में से, जो उनकी अलमारी होगी वहाँ से एक मैप निकालते हैं। And chalks out the path, और रास्ते को हाईलाइट करते हैं, रास्ते का स्केच बनाते हैं। And speed of the plan, और उनके प्लान को, उनकी योजना को तेज करते हैं। In one hour the mission is planned, mission को एक घंटे में प्लान कर दिया जाता है। देन उसके बाद he goes to another room and discusses the target with an army officer. Then उसके बाद he goes to another room, उसके बाद दूसरे रूम में जाते हैं एंड डिस्कसेस और चर्चा करते हैं द टारगेट, टारगेट को विथ एन आर्मी ऑफिसर, एक आर्मी ऑफिसर के साथ में। Squadron leader Bundle Tyagi is present there, squadron का लीडर बंडल त्यागी भी वहां पे प्रेजेंट हैं। He is Cookie's wingman on this trip, he is Cookie's wingman, वह कुकी का विंगमैन है ऑन दिस ट्रिप, इस मिशन पर, इस काम पर। ड्यूरिंग दिस एक्सरसाइजेज, इस अभ्यास के दरमियान या फिर ऐसे अभ्यासों के दरमियान इस वक्त रैंक मीन्स नथिंग, ओहदे का कोई मतलब नहीं है। Only 22 minutes are left before engine starting time. Engine start कर या इंजन की शुरुआत कर या फिर इंजन को चालू करें उससे पहले 20 मिनट बाकी हैं सिर्फ या बचे हुए हैं। Cookie grabs helmet, Cookie helmet को पकड़ते हैं, हेलमेट को लेते हैं, ऑक्सीजन मास्क, ऑक्सीजन मास्क को लेते हैं, एंड लीड सेट और लीड के सेट को लेते हैं जो अपने वे कान में लगाते हैं। And walks to the serving station, और सर्विस स्टेशन की तरफ पे वह बढ़ते हैं, मतलब उसकी तरफ जाते हैं। देयर मीन्स की सर्विस स्टेशन में ही examines form certifying that every part in the plane has been checked, और वहाँ पर जा करके वो निरीक्षण करते हैं और सर्टिफाई करते हैं, यानी कि उसको सर्टिफिकेट देते हैं कि हर एक पार्ट जो कि प्लेन में लगा हुआ है हैज़ बीन चेक्ड, चेक कर लिया गया है। देन उसके बाद ही walks around the plane to check for leaks, loose panels and pins, और उसके बाद ही वॉक्स अराउंड, वो चारों तरफ घूमते हैं या चारों तरफ चलते हैं, द प्लेन, प्लेन के चारों तरफ घूमते हैं, टू चेक, चेक करने के लिए for leaks, loose panels and pins, कि कहीं पे कुछ लीकेज तो नहीं है, कोई फ्यूल लीकेज तो नहीं है, कोई पैनल लूज तो नहीं रह गया या फिर कोई पिन लूज तो नहीं है, यह सब चेक करते हैं घूम करके प्लेन के चारों ओर। देयर आर नन, मतलब कि नहीं है, मतलब कि ऐसा कुछ भी नहीं है। ऐसा मतलब, ऐसा यहाँ पे क्या मतलब है, यह मतलब है कि लीक नहीं है, कोई पैनल लूज नहीं है, पिन वगैरह सब ओके है, यह सब ठीक है।
So he climbs into his seat, इसलिए वे अपनी सीट पे बैठ जाते हैं, यानी कि चढ़ जाते हैं। Connects his oxygen supply and radio, और ऑक्सीजन के सप्लाई को जोड़ देते हैं और रेडियो, रेडियो कनेक्ट कर देते हैं। नेक्स्ट, उसके बाद he pulls out a safety pin from the seat, और उसके बाद वह अपनी सीट में से एक सेफ्टी पिन निकालते हैं। एंड देन बिकम्स लाइव, और लाइव हो जाते हैं। If he pulls the cord, अगर वो रस्सी को खींचते हैं या डोरी को खींचते हैं, the seat with parachute, parachute के साथ में सीट विल रॉकेट, निकल के तुरंत अचानक से बाहर आ जाएगी। 200 metres of the out of the aircraft, aircraft से 2 मीटर की 200 मीटर की दूरी पर निकल के बाहर आ जाएगी in less than a second, मतलब कि एक सेकेंड से भी कम समय के टाइम में। फाइनली, आखिरकार, मतलब कि सबसे अंत में, द लास्ट कंपलसरी चेक, मतलब कि सबसे ज़्यादा अनिवार्य compulsory check before take off, मतलब कि एरोप्लेन ये या फिर ये जो प्लेन है, इस प्लेन के उड़ने से पहले, हवा में जाने से पहले सबसे आखिरी जो, जो अनिवार्य चेक है वह किया जाता है। उसका नाम क्या है? It is called Teflon trip, इसका नाम है टेफ्लॉन ट्रिप। एयर प्रेशर, अब इसमें क्या क्या चीज़ चेक करते हैं? इसमें एयर प्रेशर चेक होता है, मतलब कि जो टायर्स हैं एरोप्लेन के उसके अंदर प्रेशर बराबर है कि नहीं, ताकि वो आसानी से रनवे के ऊपर दौड़ सके। Air brakes, ailerons, flaps, fuel instruments, oxygen, hydraulics और न्यूमेटिक्स, इस तरह के जो चीज़ें हैं वो चेक की जाती हैं इस टेफ्लॉप चेक के अंदर। नाउ ही बिगिंस टैक्सी, अब वह प्लेन को चलाने की शुरुआत करते हैं, यानी कि जो प्लेन है वो रनवे के ऊपर दौड़ना शुरू कर देता है। ऑन द रनवे, रनवे पर wingman Tyagi joins him in another MiG 21। On the runway मतलब कि वो जो रनवे जो रास्ता होता है जिसके ऊपर प्लेन तेजी से दौड़ता है, उसके ऊपर उनका विंगमैन त्यागी ज्वाइंस हिम, उनके साथ शामिल हो जाता है इन अनदर मिग 21, दूसरे प्लेन जिसका नाम है मिग 21, उसको साथ में लेकर के आता है और, और ज्वाइन हो जाता है कुकी के साथ में। विच इज अ, जो कि a single seater fighter plane, जो कि एक सिंगल सीटर फाइटर प्लेन है, यानी कि यह एक ऐसा फाइटर प्लेन है जिसके अंदर सिर्फ एक ही सीट है, यानी कि एक ही इंसान बैठ सकता है। टेक ऑफ परमिशन रिसीव्ड, अब विमान को हवा में उड़ाने की परमिशन मिल गई। Two pilots accelerate the runway, दो पायलट ने, दो मिग 21 थे उसके दो जो पायलट थे उन्होंने रनवे के ऊपर अपनी स्पीड को बढ़ा दिया, एक्सेलरेट कर दिया। Their wing tips are just some centimetres apart, अब वो जो दो एरोप्लेन थे, जो फाइटर प्लेन थे, उनकी जो विंग की टिप्स होती है, यानी उनकी जो पंखों की जो टिप्स होती है, जो कोने नोक होते हैं, वह सिर्फ कुछ ही सेंटीमीटर्स एक दूसरे से दूर थे, यानी कि इतनी दूरी थी कि बस वो बच सकते थे, वरना अगर और पास में होते तो वो आपस में टकरा सकते थे, इतना पास में वो थे। They lift off at 360 kilometres, और वे अपनी गाड़ी को मतलब कि अपने एरोप्लेन को तेजी से उठाते हैं 360 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार में। एंड सून, और जल्द ही क्लाइंब अप, और जल्दी चले जाते हैं आसमान में। एंड गेट 950 किलोमीटर्स, और 950 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड वो पकड़ लेते हैं। It is 6:45 A M, छः बज के पैंतालीस मिनट बजा है। 15 minutes before their time on target, उनका जो टारगेट है उस टारगेट पर हमला करने से पहले का टाइम से सिर्फ 15 मिनट पहले का टाइम है ये, मतलब कि 7 बजे वो अटैक करेंगे अपने टारगेट के ऊपर। At 6:55 A M they reach their first check point, a village named Mirthal down on the earth. छः बज के पचपन मिनट पे they reach their first check point, वे अपने फर्स्ट चेक पॉइंट पे पहुंचते हैं। अ विलेज जो कि एक गांव है, उसका नाम क्या है, नेम्ड मिर्थल, उसका नाम मिर्थल है। डाउन ऑन द अर्थ, जमीन पर वे पहुंचते हैं एक गांव में जिसका नाम है Mirthal. Kuki begins to time his target, अब कुकी टाइम को कैलकुलेट करने लगता है, शुरुआत कर देता है टाइम चेक करने की कितना टाइम बचा है। As they rise up to 450 meters, Tyagi's plane rocks violently due to air bumps. As they rise up, जैसे ही वे ऊपर की तरफ बढ़ते हैं, to 450 meters, 450 मीटर ऊपर की तरफ बढ़ते हैं, त्यागी's प्लेन, त्यागी का जो प्लेन होता है, रॉक्स वायलेंटली, बहुत ही खतरनाक तरीके से ऊपर नीचे आगे पीछे हिलने लगता है, ड्यू टू एयर बम्प्स, हवा के झोंकों की वजह से। A bit bumpy here says Tyagi on radio. Tyagi radio पर कहता है अ बिट बम्पी हियर, यहाँ पर थोड़ा बम्पी है, यानी कि मेरा जो प्लेन है वो बम्प ले रहा है, मतलब कि ऊपर नीचे हिल रहा है। Breakfast may come up before the bomb goes down, Kuki jokes. Kuki joke करता है और कहता है जोक करते हुए, ब्रेकफास्ट मे कम अप, जो नाश्ता है वो ऊपर आ सकता है, यानी कि प्लेन में आ सकता है, before the bomb goes down, मतलब कि बॉम्ब नीचे डालने से पहले नाश्ता ऊपर आ सकता है। यानी उसके कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे सिचुएशन मेरे प्लेन में इतनी खतरनाक है, इतना, इतने खतरनाक तरीके से मेरा प्लेन ऊपर नीचे हिल रहा है कि मैं बॉम्ब फेंकूं उससे पहले ही मैं नाश्ता ऊपर आ जाएगा, मतलब कि मेरे, मैंने जो कुछ खाया पिया वो मेरे मुंह से निकल के बाहर आ जाएगा, इतना खतरनाक सिचुएशन है, इस तरह से बता रहा है वो। Two hunters appear far to the right as enemy planes. Two hunters, दो शिकारी, मतलब कि जिनका शिकार करने गए हैं हमारे हिंदुस्तानी फाइटर पायलट्स। तो दो शिकारी अपीयर दिखाई देते हैं फार दूर, दो शिकारी दो दूर पे दिखाई देते हैं, टू द राइट, राइट में मतलब कि दाएं तरफ दिखाई देते हैं दो दुश्मन, एज इनेमी प्लेन्स, और वे अपने प्लेन के अंदर होते हैं, ऑफ कोर्स हवा में होंगे तो प्लेन के अंदर ही होंगे। They turn away and vanish, वे मुड़ जाते हैं, मतलब कि वो अपना रास्ता बदल लेते हैं, एंड वेनिश, और गायब हो जाते हैं। हमारे हिंदुस्तानी फाइटर पायलट को देख करके वे डर गए और भाग गए, मतलब कि गायब हो गए। There are clouds all around, चारों तरफ बादल छाए हुए हैं, मतलब कि बादल हैं। The earth has disappeared too, पृथ्वी भी गायब हो गई है, मतलब कि दिखाई नहीं दे रही है। The MiGs are fast approaching the target, ये जो मिग्स है वो तेजी से पीछा कर रहे हैं, तेजी से पास पहुंच रहे हैं। द टारगेट, टारगेट के मतलब कि टारगेट के पास तेजी से पहुंच रहे हैं। Now both the planes dive below the clouds, अब दोनों ही जो प्लेन्स हैं वो बादलों के नीचे डाइव मार देते हैं, मतलब कि वो बादलों के नीचे आ जाते हैं ताकि दिखाई दे आसानी से। Their planes are flying lower, अब उनके प्लेन नीचे उड़ रहे हैं, मतलब कि उन्होंने जो ऊपर की हाइट पे थे वो अपनी प्लेन को लेकर के नीचे आ गए और अब नीचे की तरफ उड़ रहे हैं, मतलब कि उनकी हाइट थोड़ी कम हो गई पहले से। Cookie sees the target, Cookie target को देखता है, जिसको उसने टारगेट बनाया है उसको देखता है, फिर उसको दिखाई देता है। एन एनिमी टैंक, जो कि एक दुश्मन का टैंक है, and he releases the bomb, और वह बॉम्ब छोड़ देता है। किसके ऊपर? वह दुश्मन के टैंक के ऊपर बॉम्ब छोड़ देता है। This is a perfect opportunity to rehearse attack procedures and bomb aiming. Bomb का निशाना लगाने का और अटैक किस तरह से करना है उसकी रिहर्सल करने का ये एकदम परफेक्ट मौका है। At the time of firing automatic camera captures the action. जब उन्होंने फायर किया उस समय जो ऑटोमेटिक कैमरा था उसने इस एक्शन को कैद कर लेता है, मतलब कि जो कुछ भी होता है वो कैमरा अपने आप में कैद कर लेता है उस चीज़ को। द टू प्लेन सर्कल्स, अब ये जो दो प्लेन हैं वे आपस में गोल गोल घूमते हैं, एंड देन कम डाउन, और फिर नीचे आ जाते हैं ऑन अनदर टारगेट, फिर दूसरे टारगेट के लिए वो नीचे आ जाते हैं। अ ब्रिज, अब दूसरा टारगेट हमारा क्या है? अ ब्रिज, एक पुल है। There was a strong wind, therefore they released the bombs earlier. There was a strong wind, काफी तेज हवा चल रही थी, देयरफॉर इसलिए दे रिलीज्ड उन्होंने छोड़ दिया, द बॉम्ब्स अर्लियर, बॉम्ब्स को पहले ही उन्होंने छोड़ दिया। बट लेकिन विथ एक्यूरेट कैलकुलेशन, लेकिन बॉम्ब तो डाला ही डाला, बॉम्ब तो छोड़ा ही छोड़ा, लेकिन एकदम एक्यूरेट कैलकुलेशन के साथ छोड़ा कि हवा के तेज होने के बावजूद भी, क्योंकि पहले छोड़ दिया उसके बावजूद भी टाइमिंग इतना ज़बरदस्त था कि वो बम जा करके ब्रिज के ऊपर लग गया और ब्रिज टूट गया, तहस नहस हो गया। We have got it right, हमने अच्छी तरह से कर लिया, मतलब कि हमने जो, हमको जो करना था वो हमने कर दिया। विजिबिलिटी हैज बिकम वर्स, अब जो विजिबिलिटी थी वो काफ़ी ख़राब हो गई, मत-, मतलब कि अगल बगल कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। बॉम्ब डाला गया था तो उससे काफ़ी धुआं हो गया था, ब्लैक ब्लैक, तो उसकी तरह उसकी वजह से क्या हुआ, विजिबिलिटी काफ़ी ख़राब हो गई थी, बहुत ही बदतर हो गई थी।
Let's go home says Cookie. Cookie कहता है कि चलो घर चलते हैं। बैक एट द बेस, हवाई अड्डे वापस आते हैं। The report to the to the army man, way army के इंसान को, जो आर्मी का मैन होता है, उसको रिपोर्ट करते हैं। ही एडमायर्ड देम, वो जो आर्मी का बंदा होता है वो उनकी तारीफ करता है, मतलब कि तारीफ किया। Commanders, your planes were in the right place at the right time. कहता है कमांडर तुम्हारे प्लेन एकदम सही जगह पे थे और वो भी सही टाइम पर थे। You have given effective support to the army, तुमने जबरदस्त सपोर्ट किया है आर्मी को। Like every Indian fighter pilot, Kuki Suresh does several hundred hours of flying in a year. Like every Indian fighter, हर इंडियन फाइटर की पायलट की जैसे कुकी सुरेश, कुकी सुरेश को भी दस सेवरल हंड्रेड आवर्स, कई सैकड़ों घंटे बिताने पड़ते हैं ऑफ फ्लाइंग, उड़ने के, मतलब कि उड़ने में कई सैकड़ों घंटे कुकी को बिताने पड़ते हैं दूसरे इंडियन पायलट की तरह। इन अ ईयर, एक साल में। जनरली सामान्यतः टू डे टाइम फ्लाइट्स, मतलब कि दो दिन की फ्लाइट होती है, एंड वन नाइट सॉर्टी, और एक रात की, और एक रात में फ्लाइट होती है उनकी। दिस मीन्स, इसका मतलब है कि दैट की more than half of his working hours, उनके काम करने का आधे से ज़्यादा जो घंटा होता है, आर डिवोटेड टू फ्लाइंग, वो समर्पित है किसको, टू फ्लाइंग, उड़ने में, मिशन प्लानिंग या मिशन की प्लानिंग करने में, एंड रिपोर्टिंग, और बाद में आके रिपोर्ट करने में यह पूरा समय समर्पित हो जाता है। For the rest of the time, और जो टाइम बचता है, मतलब कि बचे हुए टाइम के लिए, 41 year old Kuki is an attack instructor. अब बाकी का जो टाइम बचता है उस टाइम के अंदर 41 साल के उम्र के जो कुकी हैं वो एक अटैक इंस्ट्रक्टर बन जाते हैं, मतलब कि वो सिखाते हैं किस तरह से अटैक करना है। एन एयर कम्बैट लीडर, और एक हवाई जंग के लीडर हैं, मतलब कि किस तरह से हवा के अंदर मार करनी है वो सिखाते हैं हम अपने स्क्वाड्रन के बंदों को। And a teacher of accurate weapon delivery techniques, और एक टीचर बन जाते हैं किस चीज़ के, एकदम सही टाइम पर अपने शस्त्र की डिलीवरी करने के तरीके को बताने के लिए एक टीचर बन जाते हैं। किसके लिए, अपने जो स्क्वाड्रन के अंदर जो बंदे हैं उनको टीच करने के, उनको सिखाने के लिए ये सब काम करते हैं। क्या क्या बन जाते हैं, एक अटैक इंस्ट्रक्टर बन जाते हैं, एयर कम्बैट लीडर बन जाते हैं और एक्यूरेट वेपन डिलीवरी टेक्निक सिखाने के एक टीचर बन जाते हैं। ही ऑल्सो सीज, वो ये भी देखते हैं, मतलब कि वो ये भी ध्यान देते हैं दैट की all the pilots in his squadron maintain this proficiency, और वो ये भी ध्यान देते हैं कि all the pilots in his squadron, उनके स्क्वाड्रन के जो सभी पायलट्स हैं, मेंटेन दिस प्रोफिशिएंसी, इस कुशलता को, इस निपुणता को बनाए रखे, मेंटेन कर करके ये भी ध्यान देते हैं। कौन, कुकी ध्यान देते हैं। एवरी फ्यू ईयर्स, हर कुछ सालों में अ पायलट इज रेस्टेड, एक पायलट को आराम दिया जाता है फॉर अ ईयर, एक साल के लिए, और टू at a desk job, या फिर दो सालों के लिए उसको डेस्क जॉब दिया जाता है, मतलब कि ऐसा जॉब जो डेस्क पे बैठ करके काम करते हैं, ऐसा जॉब दिया जाता है। तो wing commander of 321 K S Suresh is proud of I A F, so is I A F. 321 squadron के जो विंग कमांडर यानी कि जो के एस सुरेश हैं, उनको आई ए एफ पे गर्व है, मतलब कि वो आई ए एफ उनके लिए गर्व है और आई ए एफ के लिए भी वो एक गर्व है। आई होप स्टूडेंट्स ये वीडियो लेक्चर आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, तो वीडियो को जरूर लाइक करना और कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा, और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के अंदर जरूर शेयर करना, खास करके उन फ्रेंड्स में जो 9th क्लास में पढ़ते हैं, ताकि उनके एग्जाम में अच्छे नंबर आ सकें। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो लेक्चर में कुछ नया लेकर के, तब तक के लिए आप सभी को बेस्ट ऑफ लक एंड जय हिंद।